Srinivasan का resignation लेके दूसरा कोई आएगा। अब ये हिल भी रहे हैं स्पेशल जनरल बॉडी मीटिंग बुलाने में, क्योंकि जिस आदमी को पद पे तय किया जाएगा उसी के खिलाफ में गड़े मुर्दे उखड़ने शुरू हो जाएंगे। क्योंकि यहां पर आठ नौ ऐसे एसोसिएशन हैं जिनके ऊपर या तो कोर्ट में या सरकारी किसी विभाग की तरफ से इनके ऊपर केस चल रहे हैं, चाहे सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिस का चल रहा है, चाहे इनकम टैक्स का चल रहा है, चाहे जमीन को लेकर चल रहा है, चाहे पुलिस का पैसा इन्होंने नहीं दिया उसको लेकर के चल रहा है, या फ्रॉड का केस चल रहा है। कुछ तो एक तो अध्यक्ष है जिनके ऊपर चार सौ बीसी का चल रहा है, एक दिवसीय मैच उनके यहाँ हुआ था, साउथ के हैं वो, और उनके अंदर कहा गया गड़बड़ी हुआ है। अभी कह रहे हैं कि यहाँ पर राजस्थान के अंदर भी दो से तीन करोड़ का सीधा डायरेक्टली एक आला अधिकारी के ऊपर जो केंद्र में भी हैं उनके ऊपर आरोप लग रहे हैं। तो यहां तो अब धीरे धीरे केस खुल रहा है ना, परतें खुल रही है, हम तो देख रहे हैं, दुनिया देख रही है, मजा ले रहे हैं हम। तो यह तो बताना जरूरी होगा ना कि यह लोग चाहते क्या हैं। कोई उधर से स्वर देता है, कोई इधर से स्वर देता है, कोई कहीं से बोलता है, ऊपर से बोलता है, नीचे से बोलता है। अरे यूनाइटेड अलायंस हो भैया, एक साथ एक स्वर में बोलो ना।
तो लगता है जनरल बॉडी की मीटिंग आनी चाहिए।
हमें हम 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 क्यों मांगे भैया, हम कौन होते हैं हमारे मांगने से इस्तीफा? या अलग अलग चैनल Srinivasan का इस्तीफा मांग रहे हैं, क्या वो ले लेंगे? ये एक प्राइवेट कोजी क्लब है इकतीस लोगों का, और जब यहां पर ऑपोजिशन नहीं है तो एकजुट होकर के मिलो और बैठो बात करो। भाई ये तो सीधा अली बाबा की टीम है ना, इसमें तो कोई अलग नहीं है। अब अली बाबा की टीम ही अली बाबा के खिलाफ में उसको कह के उसको निकाल दिया कि हमें मालूम नहीं था। पहली बार तो आपने Lalit Modi को निकाल दिया, कि दूसरी बार भी आपको कुछ नहीं मालूम था। तो इसलिए मेरा केवल इतना कहना है कि आप तय कीजिए सारे इकट्ठे मिलकर के, और फिर बताइए आप क्या करना चाहते हैं। दूसरी बात यह बताइए कि ये आपने जो एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई है, इन्वेस्टिगेटिंग कमेटी बनाई है, ये किसने बनाई है? एक आदमी ने बनाई है या चार पांच लोगों ने मिलकर के बनाई है? कोई कागज उस पर साइन हुए हैं? कौन किसने किसने उस कागज पर साइन किए हैं? कब यह कमेटी बनी? किसके कहने पर यह कमेटी बनी? और ये कमेटी बनी तो क्या इसमें एक कोई रमन है जो मद्रास के हैं, और उस रमन ने जो गुरु के भी लॉयर हैं, क्या उनके कहने पर बनी है? ऐसा लोग कह रहे हैं, मैंने अखबार में भी पढ़ा और मुझे पता भी लगा है, और सही मायने में तो दो चार पॉलिटिशियंस मुझे डायरेक्टली भी खबर दे रहे हैं, तो मुझे इसमें कहने में कोई आपत्ति नहीं है।